गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे catholic syrian bank के बारे में, जिसके तरफ से एक नया वैकेंसी आया है दो हज़ार बीस का। तो आज की वीडियो में आपको इसके बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दो, बेल आइकन दबा दो, ऑल पे सेलेक्ट कर दो, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ one by one. So friend, video शुरू करने से पहले मैं आपको एक जानकारी देना चाहता हूँ। हमारे चैनल का एक टेलीग्राम ग्रुप भी है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो। उसका नाम है younger age seventy three. Okay, अगर आप ऐसे सर्च करोगे टेलीग्राम पे तो आपको मिल जाएगा। हालांकि उसका यूज़र नेम मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उसको सर्च करके आप उस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें आपको सारे वीडियोस के लिंक भी मिल जाएंगी और जो भी कुछ छोटे बड़े अपडेट आते रहते हैं मैं उसमें डालते रहता हूँ, तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प उससे मिल जाएंगी। ओके, क्योंकि यूट्यूब से नोटिफिकेशन नहीं जाता है काफ़ी लोगों के पास, तो इसलिए मैं सारे वीडियोज़ के लिंक उसमें शेयर कर देता हूँ, तो आसानी से वहाँ पे आप वीडियो देख सकते हो। ओके, जैसी वीडियो अपलोड करता हूँ तो मैं वहाँ पे लिंक शेयर कर देता हूँ, तो आप तुरंत वीडियो देख सकते हो अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करते हो तो। ओके, इसलिए ज़रूर ज्वाइन करिएगा। तो अब बात करते हैं हम लोग catholic syrian bank की तरफ से एक नया वैकेंसी आया हुआ है। catholic syrian bank जो एक प्राइवेट सेक्टर बैंक है, इसमें जो है आपका बिजनेस एग्जीक्यूटिव का पोस्ट आया हुआ है, जो कि आपका इंटर्नशिप का एक पोस्ट है। ओके, इसमें आपका कोई भी एग्जाम नहीं है, कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है और कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। ओके, तो चलिए मैं आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके दिखाता हूँ कि कैसे आपको अप्लाई करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपका जो इंटर्नशिप होगा आपके सिटी में ही होगा, ठीक है। तो आपको कहीं और सिटी में जाने की ज़रूरत नहीं है, आपके होम सिटी में ही इसका इंटर्नशिप होगा, उसको करके यहाँ से आप अर्निंग भी कर सकते हैं। ओके, तो चलिए मैं आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके दिखाता हूँ कि कैसे आपको अप्लाई करना है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम लोग आ चुके हैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके इस वेबसाइट पे पहुंच सकते हो, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बिजनेस डेवलपमेंट एग्जीक्यूटिव का जो इंटर्नशिप का पोस्ट आया हुआ है यहाँ पे, और सारे स्टेट के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर पाएंगे और अपने स्टेट में ही इसका इंटर्नशिप कर पाएंगे। तो जॉब का नाम है आपका बिजनेस डेवलपमेंट एग्जीक्यूटिव इंटर्नशिप। ये आपका इंटर्नशिप जो है तीन से छः महीने का होगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकता है। एज की बात की जाए तो आपका मिनिमम एज बीस साल और मैक्सिमम एज आपका पच्चीस साल होना चाहिए। ओके, पच्चीस साल पाँच महीने, पच्चीस साल छः महीने, पच्चीस साल ग्यारह महीने भी अगर आपका है तो भी इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, मतलब छब्बीस नहीं होना चाहिए। I hope आपको समझ में आया होगा। बीस से पच्चीस एज वाले इसको अप्लाई कर पाएंगे। एक्सपीरियंस की बात की जाए तो कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, फ्रेशर कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। लैंग्वेज की बात की जाए तो अपने सिटी की जो लोकल लैंग्वेज है, जो भी रीजनल लैंग्वेज है और इंग्लिश लैंग्वेज आपको आना चाहिए। यहाँ पे आपको इंटर्नशिप के लिए स्टाइपेंड भी दिया जाएगा, छः हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से आपको हर महीने इंटर्नशिप के लिए स्टाइपेंड दिया जाएगा। डॉक्यूमेंट की बात की जाए तो आपका आधार कार्ड और एड्रेस प्रूफ है उसकी कॉपी लगेगी, जिसमें भी आपका ग्रेजुएशन किया हुआ है उसकी एक कॉपी लगेगी, और जो इंटर्नशिप का ये एप्लीकेशन है इसकी भी एक कॉपी लगेगी, जो कि आपको इंटरव्यू के टाइम प्रोवाइड की जाएगी। ओके, सिलेक्शन प्रोसेस की बात की जाए तो ओनली आपका इंटरव्यू होगा। ओके, जैसे ही आप अप्लाई करोगे तो इंटरव्यू का डेट, इंटरव्यू का वेन्यू आपके mail I D में पता चल जाएगा, तो आप वहां से इंटरव्यू दे सकते हो। ओके, अपने सिटी में ही आपको देना होगा। अप्लाई करने के दस से चौदह दिन के अंदर अंदर आपको ईमेल आ जाएगा आपके इंटरव्यू के लिए। जैसे ही इंटर्नशिप कंप्लीट हो जाता है छः मंथ का या तीन मंथ का, तो आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा इंटर्नशिप का। अब आप बोलोगे इसका फ़ायदा क्या है? देखिए, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है। तीन से छः महीने का आपके पास एक्सपीरियंस रहेगा बैंकिंग एंड फाइनेंशियल इंडस्ट्री में काम करने का। ओके, तो आपको पहले प्रेफरेंस मिलेगा कभी भी आप अप्लाई करोगे कोई भी पोस्ट को तो। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, तो इसलिए ज़रूर अप्लाई करिएगा अगर आप इसके क्राइटेरिया में आते हो तो। I hope आपको समझ में आया होगा। तो अप्लाई करने के लिए सिंपल सा अप्लाई पे क्लिक करना है। यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। ओके, और कोई एग्जाम नहीं है, डायरेक्ट इंटरव्यू होगा, वो इंटरव्यू के बेस पे ही आपका सिलेक्शन होगा। ओके, तो अप्लाई करने के लिए सिंपल सा अप्लाई पे क्लिक करना है, जो भी डॉक्यूमेंट मांगता है उस पर फिल कर देना है, जो भी डिटेल मांगता है उसमें फिल कर देना है और बस आपका फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। Okay, within ten to fourteen days आपको ईमेल आ जाएगा आपके इंटरव्यू डेट के रिगार्डिंग। ठीक है, जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे उन्हीं को ही मेल आएगा। ओके, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर अप्लाई करिएगा। इसको अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बीस है, तो जितना जल्दी हो सके इसके लिए अप्लाई कर दीजिएगा friends. Okay friends, I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.